सुपरस्टार, सिंगर 2K, कैप्चन और सिंगर पवधी, प्राजन, अरुंता कांचिलार के लिए सेट पर काम करना कोई आसान बात नहीं है क्योंकि काम तो आसान है लेकिन इने जो लोगों के ताने फेस करने पड़ें वो किसी मुसीवस से कम नहीं है हर रोज इनसे कुछ न कुछ ऐसे सवाल किया जाते हैं, ऐसा काम करवाया जाता है जिससे ये बूरी तना फस जाते हैं शायदी कोई ऐसा एपिसोड खाली जाए जिसमें पवण अरु का रुमेंस न दिखाया जाए, पवण अरु की नजदी क्या न दिखाया जाए कभी मेकस दोनों को कपल डांस करवाते हैं तो कभी हिमेशिश मिया दोनों को एक दूसरे में खोए रहने पर टोकते नजर आते और इस बार तो शो के होस्ट आदित नारायन ने भी मौक के का फायदा उठा लिया वो भी पवन और अरुंता से ऐसी बात पूछ बैठे कि पवन पवन दीप अरुंता कैसी लग रही है अब यह सवाल तो छोटा था लेकिन पवन दीप के दिल में इक आलागी उथल पुतल होने लगी क्योंकि वो अरुंता कराम सुनते ही शोक्त हो जाते हैं अब इसे प्यार समझे या फिर लोगों का डर समझे लोगों की चुनाती समझ लोगों की कॉमेंट्स समझें वो सोचने लगे कि अब पता नहीं क्या होने वाला है सोचल मीडिया पर फिर से फैंस उनके रिष्टे का मज़ा अकुराने वाले हैं हाला कि पवन ने कुछ सेकंड रुखने के बाद जवाब भी दिया उन्होंने कहा कि अरुंता बहुत कमाल सब अच्छे लग रहे हैं आदित कहते हैं सब नहीं सोनी टीवी अच्छी लग रही है दोनों एक दूसरे की बातों पर खुब हसते हैं तो आप पपन अरु के रिष्टे को क्या सलह देने जाएंगे सुपरस्टार सिंगर 2 के ने टैलेंट बनकर मंच पर आए मोहमद फैस जो इस वक्त अपनी बहतरीन आवाज को लेकर खुब सूर्कियों में फैस की आवाज में दर्द एमोशनल के साथ रोमेंस भी खुब महसुस किया जा रहा है फैस ने अपनी आवाज से आरुनीता को इसकदर दिवाना बना दिया कि आरुनीता को अब चारो तरह फैस ही फैस दिख रहे हैं जब भी सुपरस्टार सिंगर की बात होती है तो आरुनीता अपनी टीम के फैस का नाम लेती है एक वीडियो में फैस अरुनीता के साथ गलंग मूवी का गाना गाते नज़रा रहे हैं जज भी अरुनीता और फैस का तालमेल देखकर स्थम हो गए वो सोच में पड़ गए कि कभी को जोग पाबन अरुनीता के करीब होकर मैं फिल जमाते थे आज उनकी जंग है फैस ने ले लिये लोग अरुनीता का नाम फिर से फैस से जोडने लगे वाकाई दोनों के बीच गजब का तालमेल देखा जा रहा हैं हाला कि आरुनीता फैस की कैप्टन और टीचर हैं जो उन्हें बेतरी इन परफॉर्मिस देने के लिए तयार करती हैं सोचल मीडिया पर आरुनीता और फैस के कई फोटो भी वायरल हो रहे हैं एक फोटो में फैस अरुनीता का हक से हाथ पकड़ कर उन्हें मच की तरफ लेते जा रहे हैं तो वह हीं दूसरे फोटो में फैस अरुनिता के बिलकुल करीब जाकर उनके कान में कुछ बोलते नजरा रहा है ये सब देखकर पवंदीब के दिल में घंटी जरूर बज रही होगी पवंदीब का क्या हाल हो रहा होगा वो तो वही जाने लेगिन पवंदीब तो खुद अपने कंटेस्टन को छोड़ कर आरुनिटा की टीम के कंटेस्टन की मदद के लिए आगे आ जा रहे हैं पवंदीब अपनी टीम के वज़ाए अरुनिटा की टीम का साथ देंगे तो वो ही विनर बन सकते हैं लेगिन फिर भी पवंद किये जाने क्यूंकि उन्होंने अरुनिटा से दोस्ती की और उन्हें फर्क नहीं पड़ता है कि अरुनिटा की टीम जीते या पवंद की टीम जीते तो उनका गाना सुनकर हिमेश रिष्मिया चौक जाते हैं। सुनकर हिमेश चौक जाते हैं। अरुनिता इस वक्त नाईरोवी में खुब इंजॉय कर रहे हैं। लगातार इनके धेश सारे फोटो सामने आ रहे हैं। अरुनिता पवन के साथ खुब मौच मस्ती भी कर रही हैं। जिसके एक जलक हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं नाईरोवी के जू घर में पवन अरु घुमने जाते हैं। यहां पवन अरुनिता और पूरी टीम के लोग चिडिया घर के जानवरों को गौर से देखते नज़रा रहे हैं। पवन दीप अपने हां से हीरन को कुछ खिलाते नज़रा रहे हैं। और अरुनिता उनके इस खुबसूरत किस्वे को अपने फोन में कैद भी कर रही है। इनके लावा पवन दी, प्राजन, आरुनिता पूरी टीम रास्ते में सडक पर बैट बैट कर फोटो शूट करवाते हैं। गौर करने वाली बात तो ये भी है कि यहां भी पवन और आरुनिता मैचिंग कलर के कपड़े पहने नज़र आए। पवन अरु के कंदे पर हात्रा कर बिंदा फोटो शूट भी करवा रही है। पहीं आपको बता दे नाइरोबी की पहली परफॉर्मेंस ने फैंस का दिल जीत लिया। और अब इनके ऐसे वैसे कपडों पर लोग सवाल भी उठा रहे हैं। क्या तुम दोनों डिसाइड करके ही कपड़े पहनते हो। पवन अरु ता दोनों लाइट व्लू टीशोट में नज़र आए। ऐसा कई बार हो चुका है जब पवन अरु एक जैसे कपड़े पहने देखे गए। अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं। कॉमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बताएं। विभोर, अंकुष, निलांजना, रे भी थे। सबको पीछ छोड़ते हुए सलमान अली ने इंडियान आइडल 10 का खिताब जीता। सलमान जागरन में गाना गाते थे जिससे उनके परिवार का खर्च चलता था। लेकिन इंडियान आइडल जीतने के बाद आज देश में उन्हें एक पहचान मिल चुकी है। जिसकी बदाईया पूरा देश उन्हें दे चुका है। वही आप सलमान अली को एक बाद फिर से सुपरस्टार सिंगर टू के मंच पर भी देखा जा रहा है। यहाँ भी सलमान के लिए चुनोतियां कब नहीं हुई है। हर्याना के मिवाद के पुनहाना कस्वे में रहने वाले सलमान अली और उनका परिवार पीडियों से संगीज से जुड़े हैं। सलमान अली बताते हैं कि दादा से लेकर पर दादा तक सुर्टाल की इस दुनिया से नाता रखते हैं। उनके दादा अब्दुल शकूल तो अकाश वानी में गजले भी गाते थे। सुरो से इतना जुड़े होने के बाब जूद भी ये परिवार पैसो की तंगी से जूच रहा था। सल्मान बताता है कि माता पिता के अलावा परिवार में तीन बहने और एक बड़ा भाई भी है। वो परिवार में सबसे छोटे हैं और कम उम्र में उन्होंने कमाना शुरू कर दिया था। पिता ने काफी मुश्कलों से गुजनने के बाद बहन और भाई की शादी भी करवाई। एक उम्र के बाद पिता गाना नहीं गापाते थे। नोंने अपने संगीत के सफर में अपने बेटे सल्मान को जोड़ दिया। और मात्र साथ साल की उम्र में ही उन्होंने परिवार के लिए गाना शुरू कर दिया था। मजबूरी में शुरू किये सफर में सल्मान अली को मजा आने लगा क्योंकि संगीत से उनकी जुगलवंदी बैठने लगी। जागरन में गाना, पाठियों में गाना और कभी कबार कबाली में हिस्सा लेना उनके लिए दिल्चस्पी का हिस्सा बनने लगा था। इन सबसे मिलने वाला पैसा वो परिवार की देख देख में देते थे और खर्ज चलता था।